नमस्कार ब्यूटिफुल हमेशा हिंदी चानल में मैं कि दिन आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बताऊंगी कि बारिश की मौत्व में जड़ते हुए बालो को किस तरह से रोका जाए वैसे तो दोस्तो बारिश का मौसम आख चुका है यह मौसम जितना हमें पसंद है उतना ही हमारी ब्यूटि के लिए इसकी वज़े से बहुत ज़्यादा परेशानिया हो जाती है और सबसे पहले इसकी वज़े से हमारे बालो को परेशानी होती है क्योंकि हमारे जो बाल है वो जड़ने लगते है आप सबी को पता है कि बारिश का जो मौसम होता है वो बहुत ही नमी वाला होता है बहुत ही हुमीड वाला होता है और इसी की वज़े से हमारे बालों में भी बहुत सारी परेशानिया चालू हो जाती है तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही इंपोर्टन टिप्स बताऊंगी जिसे आपको पका सुनना चाहिए तो चलिए दोस्तों मैं बता दूँ आपको वो टिप्स पर दोस्तों अगर आप मुझे पहली बार देख रहे तो सबसे पहले मेरी चानल के लिए सबस्क्राइब कर दीजे और उसके बाजू में एक बेल आइकन बटन है उसे भी क्लिक कर दीजे ऐसा करने से आपको मेरे हर बालों का जड़ना चाली हो जाता है तो दोस्तों इसलिए आपको एक दिन में या दो दिन में अपने बालों को पक्का धोना चाहिए तोने के लिए कोई अच्छा सा हर्बल शांपू का इस्तिमाल करना चाहिए और साथी साथ अपने बालों को बिल्कुल भी ना भूले कि क कंडिशनर करना है कंडिशनर करने की वज़र से आपके जो बाल है वो सुलजे रहेंगे और बहुत ज्यादा मौशिराइज भी रहेंगे इसलिए कंडिशनर हमारे बालों के लिए बहुत जरूरी है इसलिए जब भी आप बाल दोए तब तब अपने बालों को कंडिशनर करें इसके बार मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगी कि दोस्तों बारिश की मौसर में बिल्कुल भी अपने बालों के लिए hair dryer या blow dryer या फिस्ट्रेटनर का इस्तिमाल न करें इन तरह के जो products होते हैं ये हमारे बालों को बारिश की मौसर में बहुत जादा damage कर देते हैं और इनकी वज़े से भी हमारे बाल जहड़ने लगते हैं साथी साथ आपको ध्याम रखना है कि आपको कोई भी hair के treatment भी नहीं लेनी चाहिए अगर आपके बाल बहुत ही ज्यादा जहड़ रहे हैं बारिश के मौसर में तो आपको एक hair mask बता दू इस hair mask की वज़े से आपके बाल बहुत ही silky, soft और बहुत ही manajबन हो जाएंगे साथी साथ जो बालों का जहड़ना है वो भी कम हो जाएगा इसके लिए आपको एक अंडा लेना है अंडे में protein होते है, sulfur होते है यह हमारे बालों के health को सुधार देते हैं इसके बाद आपको दो चमच, almond oil यानि बदाम के तेल को लेना है बदाम के तेल में में vitamin E बहुत जाना मातरा में होता है यह हमारे बालों को growth करता है और उन्हें बहुत सारी hair problem से भी दूर लगता है इन दोनों को अच्छे से मिलाकर अपने बालों पर आन्दे घंटे के लिए लगा लीजे और उसके बाद किसी हाबल शांपू से अपने बालों को धो लीजे अगर हफते में भी एक बार इस hair pack को आप करेंगे तो आपका जो hair fall है वो रूप जाएंगा और आपके बाल बारिश में भी बहुत सिंदर हो जाएंगे इसके बार दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आप सबी को पता है कि बारिश की मौसम से हमारे बाल बहुत ज़्यादा छिप्चिपे हो जाते है इसलिए आप हो कर भी तेल ना लगाए अगर आप दिन में बाहर निकलते समय अपने बालों में तेल लगाएंगे तब बारिश के चिपचपे मौसम के साथ और बारिश की वज़े से हमारे बाल बहुत ही जादा डामेज और खराब हो सकते है और अगर आपको तेल लगाना भी है तो रात में सोने से पहले लगाईए और सुबह अपने बालों को धोलीजे इस तरह से अगर आप तेल लगाएंगे तो आपके बालों के लिए अच्छा रहेगा मैं आपको मिलूंगे और एक ऐसी महतुआ पुर्णत वीडियो के साथ तपते के लिए धन्यवाद